दोस्तों, आज हमारा क्वेश्चन है एक्सरसाइज 13.1 से क्वेश्चन नंबर फोर है। Identify the greater number wherever possible in each of the following. हमें देखना है कि इनमें से कौन सा ग्रेटर है। फोर की पावर थ्री है और थ्री की पावर फोर है। तो अब देखेंगे हम इनमें से ग्रेटर नंबर कौन सा है। तो पहले हमारा क्या, फोर की पावर कितनी है, थ्री है। इट मीन्स क्या हो, फोर कितनी टाइम्स है, थ्री टाइम्स है, फोर इंटू फोर। अगर हम इसको करेंगे तो फोर फोर जो सिक्सटीन और सिक्सटीन फोर जो कितना होता है, सिक्सटी फोर होता है। ओके, सेकंड देखो, थ्री की पावर कितनी है, फोर है। इट मीन थ्री कितने टाइम है, फोर टाइम है। Three into three into three into three, three three जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन थ्री जा कितना होता है, एट्टी वन होता है। अगर आप देखेंगे twenty three, twenty seven, three three जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी सेवन थ्री जा, देखो थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री टू जा सिक्स और कैरी कितनी थी, टू थी, तो एट हो जाएगा। अब देखो इसमें से कौन सा ग्रेटर है, तो हम कह सकते हैं एटी वन इज ग्रेटर देन, हम कह सकते हैं eighty one is greater than sixty four. It mean eighty one किसके लिए है, एटी वन, तो हम कह सकते हैं फोर के पावर थ्री और थ्री थ्री के पावर फोर, थ्री के पावर फोर मीन थ्री के power eighty one is greater than sixty four, okay, या थ्री के पावर फोर ग्रेटर देन फोर के पावर थ्री, ओके। ऐसे हमारे यहाँ नेक्स्ट है फाइव की पावर थ्री है और थ्री की पावर फाइव है। तो पहले हम देख लेंगे फाइव की पावर कितनी है, थ्री को इसको देखेंगे तो फाइव को कितनी बार मल्टीप्लाई, थ्री टाइम, तो five into five, five five जे कितना ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फाइव जे कितना हो जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। देखो twenty five into five, five five जे ट्वेंटी फाइव कैरी टू, फाइव टू जे टेन और वह ट्वेल्व हो जाएगा, वन ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। अब फाइव की थ्री की पावर कितनी है, फाइव टाइम्स है, तो क्या हो जाएगा three into three into three into three, one two three four five हो गया। थ्री थ्री जा नाइन, नाइन टू जा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन थ्री जा एट्टी वन होता है, कितना होता है एट्टी वन, अभी हमने ऊपर देखा था। और थ्री, थ्री वन जा थ्री और थ्री एट जा कितना होता है ट्वेंटी फोर, तो कितना हो जाएगा टू फोर्टी थ्री। तो कौन सा ग्रेटर हुआ भाई, two forty three is greater than one hundred twenty five, okay. अब हमारे यहाँ टू की पावर एट है और एट की पावर टू है। भाई पहले देखेंगे टू की पावर एट, टू की पावर एट देखेंगे मीन टू कितने बार, एट टाइम्स है, two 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 two, one two three four five six seven और एट। अब देखो टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू हो जाता है, थर्टी टू सिक्सटी फोर हो जाएगा, कितना हो जाएगा यहाँ पे सिक्सटी फोर, और ये टू टू जा फोर होगा, कितना होगा फोर, यहाँ तक तो सिक्सटी फोर हो गया, और ये कितना फोर, तो इंटू फोर कर दो, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, ये ट्वेंटी फाइव, तो कितना आ रहा है टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स आ रहा। एट की पावर टू है, एट की पावर कितनी है टू, तो एट इंटू एट कितना हो जाएगा? सिक्सटी फोर। भाई कहाँ टू फिफ्टी सिक्स है, कहाँ सिक्सटी फोर है? तो two fifty six is greater than sixty four. Okay, या हम कह सकते हैं टू की power eight greater than eight की पावर टू। ओके, अब नेक्स्ट हमारा है क्या है, टेन की पावर और हंड्रेड की पावर टू है और टू की पावर हंड्रेड है। अब इनमें से कौन सा ग्रेटर है? इट मीन्स ये क्या हुआ, टेन हंड्रेड के पावर टू का मतलब क्या हुआ, हंड्रेड इंटू हंड्रेड। अगर हम करेंगे तो भाई ये तो वन ही आएगा, तो कितने zero, one two three four, one two three four, ये तो हमारा ही आ गया ten thousand, one ten hundred thousand ten thousand. लेकिन टू की पावर कितनी, हंड्रेड है। अगर मैं हंड्रेड को, अगर मैं इसको लिखूँ, हंड्रेड को मैं तोड़ सकता, टेन इंटू टेन लिख, लिख सकता हूँ हंड्रेड को, ये पावर जो हंड्रेड को, तो हम क्या लिखते हैं, टू के पावर टेन और होल पावर कितनी हो जाएगी, ten, mean ten into ten कितना हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा। ओके, इसको हम लिख सकते हैं। अब टू को कितने बार पहले, ten time, two into two into two into two into two into two into two, one two three four five six seven. ठीक है, मुझे पहले ये टेन टाइम तोड़नी है, एट नाइन और टेन। अब देखो टू टू या फोर, फोर टू या एट, एट टू या सिक्सटीन, सिक्सटीन टू या कितना हो जाएगा, थर्टी टू। ऐसे ही यहाँ देखो टू टू या फोर, फोर टू या एट, एट टू या सिक्सटीन, सिक्सटीन या थर्टी टू। देखो यहाँ भी थर्टी टू आ रहा है, इनको मल्टीप्लाई करके यहाँ भी कितना आ रहा है, थर्टी टू। अगर मैं thirty two into thirty two करूँ तो टू टू या फोर, टू थ्री या सिक्स, थ्री टू या सिक्स, थ्री थ्री या नाइन, तो सिक्स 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 ट्वेल्व और यहाँ टेन। तो जब हम इसको मल्टीप्लाई कर रहे थे कितना आ रहा, वन जीरो टू सिक्स, और पावर कितनी है, ये पावर होल पावर कितनी है हमारा, टेन हो जाएगी होल पावर। अब देखो अगर मैं इसको अब इस, इसका मतलब क्या, इसको मैंने कितने बार, टेन बार और मल्टीप्लाई करना, mean one zero two six into one zero two six into one zero two six ऐसे करते थे। अगर मैं इन दोनों को ही मल्टीप्लाई कर दूँ तो ये ऊपर चला जाएगा इससे ऊपर। ठीक है, ये टेन थाउजेंड है, अगर मैं इन दोनों को ही मल्टीप्लाई करूँ ये टेन थाउजेंड से बड़ा हो जाएगा। इट मीन्स क्या है, टू के power hundred is greater than two के हंड्रेड के पावर टू। ओके, नेक्स्ट हमारा क्या है, टू के पावर टेन है। इट मीन टू के पावर टेन अभी हमने किया था तो कितना, टू के पावर टेन, तो कितने बार टेन हमारा क्या आ रहा था, देखो हमने वन जीरो टू सिक्स आ रहा, और टेन की पावर टू, अगर टेन की पावर टू तो कितना आया, इसका मतलब क्या है, टेन इंटू टेन कितना हो रहा, हंड्रेड हो रहा। तो क्या है, ये ग्रेटर है तो हमारा सिंपली टू के power ten is greater than ten के पावर टू। ओके, यहाँ हम one zero two six is greater than hundred. Okay.